हेलो दोस्तों, Desi Tv Bharat पर एक बार फिर से आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, mayawati जी की बात हो और चंद्रशेखर की बात ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। दोनों की बात साथ-साथ चलती है, क्योंकि दोनों बहुजनों की राजनीति करने का दावा करते हैं। दोस्तों, चंद्रशेखर आजाद के बारे में एक ऐसा वीडियो हाथ लगा है जिसको देखने के बाद सब कुछ साफ हो जाएगा कि वो बीएसपी सुप्रीमो के बारे में क्या सोचते हैं, उनकी महत्वाकांक्षा क्या है, वो क्या बसपा को रिप्लेस करने वाले हैं, बसपा का विकल्प बनने वाले हैं, mayawati जी का विकल्प बनेंगे, बहुजनों के सबसे बड़े नेता बनेंगे। आज दोस्तों इस वीडियो में सब कुछ शीशे की तरह साफ हो जाएगा। दोस्तों, इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, आपको याद दिला दूं कि चंद्रशेखर आजाद की पार्टी आजाद समाज पार्टी जो है, उसने राजस्थान में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी यानी आरएलपी के साथ गठबंधन किया। और जानते हैं गठबंधन करने के तुरंत बाद क्या कहा कि हनुमान बेनीवाल उनके बड़े भाई हैं, उनके बड़े नेता हैं। और तारीफ करते करते यहां तक कह दिया कि आरएलपी और एएसपी जो गठबंधन है वही 2023 में राजस्थान के मुख्यमंत्री को तय कर देगा। इतना ही नहीं, यह भी कहा कि अगले मुख्यमंत्री हनुमान बेनीवाल होंगे। यानी खुले तौर पर यह ऐलान कर दिया कि राजस्थान में एएसपी और आरएलपी सरकार बनाएंगे।
मैंने फिर कहा कि इस बार चीफ मिनिस्टर ये अलायंस ही तय करेगा और चीफ मिनिस्टर आपके बीच में बैठा हुआ है, इसका बहुत जल्द जो है जब जनता वोट करेगी आपको पता लग जाएगा।
यानी चंद्रशेखर के अनुसार वहां पर भाजपा हार रही है, कांग्रेस पार्टी हार रही है और बहुजन समाज पार्टी हार रही है, और यहां हनुमान बेनीवाल मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। और यही जो गठबंधन हुआ है यही सब कुछ तय कर देगा, बाकी सब जीरो हो जाएंगे। ये चंद्रशेखर कहने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों, इस बयान के क्या अर्थ निकाले जाएं? क्या वो बसपा को कमजोर मान रहे हैं? क्या chandrashekhar azad ravan बसपा को जीरो समझने लगे हैं? जी हां दोस्तों, अब chandrashekhar azad ravan बसपा का विकल्प बनना चाहते हैं। chandrashekhar azad ravan दलितों के सबसे बड़े नेता बनना चाहते हैं और chandrashekhar azad ravan अब बसपा को कमजोर तक करार दे रहे हैं। जी हां दोस्तों, chandrashekhar azad ravan का आजकल खूब मीडिया में, मिनिस्ट्री मीडिया में इंटरव्यू चल रहा है और तमाम चैनलों को वो इंटरव्यू दे रहे हैं। और इस दौरान वो आजकल खूब बहन कुमारी mayawati जी को टारगेट कर रहे हैं। चंद्रशेखर आजाद सीधे सीधे अब बीएसपी सुप्रीमो को टारगेट कर रहे हैं। बीते दिनों chandrashekhar azad ravan ने बसपा सुप्रीमो पर कई हमले बोले।
दोस्तों, उन्होंने क्या कुछ कहा है, क्या है उनकी महत्वाकांक्षा और क्या वाकई वो बसपा सुप्रीमो का विकल्प बनने की फिराक में हैं? तो दोस्तों, बड़ा सवाल यह है कि chandrashekhar azad ravan आखिर ऐसी बयानबाजी क्यों कर रहे हैं? वो बीएसपी सुप्रीमो को एक तरफ तो मां बता रहे हैं, दूसरी तरफ उन्हीं पर हमला बोल रहे हैं, दूसरी तरफ उन्हीं को टारगेट कर रहे हैं। दोस्तों, chandrashekhar azad ravan का एक वीडियो हाथ लगा है। दोस्तों, आपको यहां पर मैं बता देना चाहता हूं, ये वीडियो तीन पार्ट में मैं आपको ये वीडियो दिखाना चाहता हूं। दोस्तों, वीडियो का पहला हिस्सा ये है कि बसपा अभी कहां खड़ी है, चंद्रशेखर की नजर में बसपा या बसपा सुप्रीमो अभी कहां खड़े हैं और बसपा कमजोर कैसे हो गई। बसपा को वो कमजोर बता रहे हैं, तो ये भी कारण दे रहे हैं कि बसपा कमजोर कैसे हो गई। तीसरी बात दोस्तों, chandrashekhar azad ravan अब खुले तौर पर यह कह रहे हैं कि अब वो बहुजनों के बड़े नेता बन गए हैं। आने वाले दिनों में वो mayawati जी का विकल्प बनेंगे, बसपा का विकल्प बनेंगे, इसीलिए उन्होंने ये पार्टी बनाई है। तो दोस्तों चलिए आपको मैं कुछ क्लिप्स भी दिखाऊंगा और आपको बताते हैं कि आखिर उन्होंने क्या कुछ कहा है। तो दोस्तों, chandrashekhar azad ravan ने यह बयान दिया कि जो पूर्ण बहुमत की सरकार थी वो अब एक सीट पर आ गई है।
ये बताओ, जिनकी पूर्ण बहुमत की सरकार रही हो, आज वो एक सीट पे है तो क्यों है?
दोस्तों, chandrashekhar azad ravan के कहने का अर्थ यह है कि बसपा अब जो विधानसभा में 2022 में उसका प्रदर्शन था, एक सीट वो लेकर आई थी, इसलिए यहां पर वो तंज कस रहे हैं। और इसका कारण जानते हैं क्या दे रहे हैं? इसका कारण कह रहे हैं कि नारा क्यों बदला।
मैं अपने पार्टी के पूरे नारे थे, पूरी जो आपकी पार्टी आइडियोलॉजी, उस सबके साथ समझौता कर लिया। वो
दोस्तों, यहां पर एक कारण चंद्रशेखर ये दे रहे हैं कि बहुजन सुखाय बहुजन हिताय का नारा था, लेकिन उस नारे को कर दिया गया कांशीराम जी के जाने के बाद सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय। दोस्तों, chandrashekhar azad ravan बसपा को ना सिर्फ कमजोर बता रहे हैं बल्कि कारण भी बता रहे हैं कि बसपा अगर आजकल कमजोर परफॉर्मेंस कर रही है तो उसके पीछे की वजह क्या है। दोस्तों, यहां तक कि chandrashekhar azad ravan ये भी कहते हैं इस वीडियो में कि mayawati जी और उनकी लीडरशिप से सवाल होना चाहिए कि आखिर पार्टी की ऐसी हालत क्यों हुई।
आपका जो नारा था बहुजन हिताय का, बहुजन सुखाय का, उससे सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय कैसे हो गया? अगर उनकी पार्टी अच्छा नहीं करती है तो उसके लिए वो और उनकी लीडरशिप से ही सवाल पूछा जाएगा।
दोस्तों, chandrashekhar azad ravan इस वीडियो में आगे कहते हैं कि जनता अब पूछ रही है, जब चुनाव आता है तभी वो आते हैं, मतलब बसपा के नेता आते हैं, और चुनाव कह रहे हैं कि चुनाव से पहले वो कहां रहते हैं।
chandrashekhar azad ravan यहां पर यह कह रहे हैं कि बसपा के नेता सिर्फ चुनावों के समय निकलते हैं, क्या यह कहने की कोशिश है? साफ तौर पर यहां कहा जा रहा है चुनाव से पहले कहां रहते हैं, तब तो chandrashekhar azad ravan रहते हैं। दोस्तों, वो खुद को बहुजनों का सबसे बड़ा मसीहा बताने में लगे हुए हैं। दोस्तों, इतना ही नहीं, chandrashekhar azad ravan ये दावा करते हैं कि बहुजनों की लड़ाई सिर्फ मैं ही लड़ता हूं। ये बहुत बड़ा बयान है दोस्तों।
तो जनता आज पूछ रही है कि जब चुनाव आते तभी तो आते हो, चुनाव से पहले कहाँ रहते हो? तो हमारी लड़ाई तो चंद्रशेखर आजाद लड़ते हैं।
दोस्तों, chandrashekhar azad ravan का ये बयान ऐसे समय में आया जब बसपा सुप्रीमो विधानसभा के साथ-साथ लोकसभा चुनाव की तैयारी कर रही हैं और इस समय chandrashekhar azad ravan ये कह रहे हैं कि बसपा कमजोर हो रही है, सिर्फ मैं ही बहुजनों की लड़ाई लड़ता हूं और इसलिए कमजोर हुई है। जब चुनाव आता है तब बसपा के नेता सड़क पर आते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, आगे जो कहते हैं वो तो और ही हैरान कर देने वाला है। वो कहते हैं कि लोगों का मन बदलेगा, धीरे धीरे बदलेगा, जहां प्रेम होता है वहां हटने में वक्त लगता है वहां से। मतलब, मतलब ये कि अभी जो दलित वोट बैंक है वो बसपा के साथ है, वो बीएसपी सुप्रीमो के साथ है और लंबे टाइम से ये वोट बैंक उन्हीं के साथ है और अब मैं मैदान में आ गया हूं तो वो जो वोट बैंक है, जो प्रेम है, वो धीरे धीरे खत्म होगा, क्योंकि मैं अब बहुजनों का बड़ा नेता हो गया हूं, मैं ही उनकी लड़ाई लड़ता हूं, इसलिए देर से लेकिन जरूर वो वोट बैंक एक दिन हमारे पास आएगा।
बदलेगा लोगों का मन, धीरे धीरे बदलेगा। जब जहां प्रेम होता है वहां से थक-, हटने में समय लगता है।
इस तरह से chandrashekhar azad ravan खुद को बहुजनों का सबसे बड़ा नेता बता रहे हैं और कह रहे हैं कि आने वाले दिनों में मैं बसपा सुप्रीमो का विकल्प बन जाऊंगा। तो दोस्तों, बड़ा सवाल तो यही है, क्या chandrashekhar azad ravan बीएसपी सुप्रीमो को टारगेट करके चुनाव जीतना चाहते हैं? क्योंकि chandrashekhar azad ravan जब भी कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं उनसे बीएसपी सुप्रीमो के बारे में जरूर सवाल पूछा जाता है। और दोस्तों, इन दोनों का जिक्र साथ-साथ चलता है, क्योंकि दोनों ही बाबा साहेब अंबेडकर, मान्यवर कांशीराम के फॉलोवर हैं, उनकी विचारधारा को आगे बढ़ाने की बात करते हैं। दोनों के पार्टियों के झंडे का रंग भी नीला है।
ये इत्तेफाक है दोस्तों कि mayawati जी ने भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश से अपनी राजनीति की शुरुआत की थी और चंद्रशेखर भी वहीं से आते हैं। तो बहुत सारी समानताएं हैं। और बड़ी बात, बसपा का गठन किसने किया, संस्थापक कौन थे? मान्यवर कांशीराम जी। उन्हीं मान्यवर का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी पार्टी में chandrashekhar azad ravan, और पार्टी का नाम था आजाद समाज पार्टी। अब पूरा नाम उसका हो गया है आजाद समाज पार्टी कांशीराम। तो फिर बचा क्या? विचारधारा वही है, बहुजनों की लड़ाई की बात हो रही है, झंडे का रंग नीला है। तो फिर आम जो बहुजन हैं, जो दलित हैं, शोषित हैं, वंचित हैं, वो ये कैसे पहचान करें कि उनका असली नेता कौन है? क्योंकि अब तो chandrashekhar azad ravan घूम घूम कर ये प्रचार कर रहे हैं कि भैया तुम्हारा कोई नहीं है, सिर्फ मैं ही हूं, सब घर में बैठे हैं, चुनाव आएगा तब वो निकलेंगे। तो कुल मिलाकर दोस्तों इस समय चंद्रशेखर आजाद के निशाने पर बसपा सुप्रीमो है। और बसपा सुप्रीमो के बारे में, बसपा के बारे में chandrashekhar azad ravan जो बात कह रहे हैं वो कितना सच है दोस्तों? क्या वाकई इस तरह से राजनीति करके chandrashekhar azad ravan बसपा सुप्रीमो का विकल्प बन पाएंगे? और क्या वाकई जो ये दावा कर रहे हैं कि एक दिन दलित वोट बैंक उनके पास चला जाएगा, क्या ये मुमकिन होगा? दोस्तों ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि अब सब कुछ खुलेआम हो चुका है, सब कुछ आमने सामने हो चुका है। chandrashekhar azad ravan ने यह बयान देकर सुर्खियां तो खूब बटोरी, लेकिन बीएसपी नेताओं के निशाने पर भी आ चुके हैं। एक बात और, जहां जहां बसपा चुनाव लड़ रही है वहीं वहीं chandrashekhar azad ravan भी चुनाव लड़ रहे हैं। तो दोस्तों इस समय chandrashekhar azad ravan बसपा को कमजोर मान रहे हैं और कह रहे हैं कि आने वाले दिनों में मैं इस शोषित, वंचित, पीड़ित समाज का नेतृत्व करूंगा। क्या वाकई चंद्रशेखर जिस फिराक में है वो सपना पूरा होगा? क्या जिस तरीके से वो ये दावा कर रहे हैं, इन दावों में कितनी सच्चाई है? इस पर आप लोग भी जवाब दे सकते हैं। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए, जिससे देश की जनता जागरूक हो। क्योंकि हमारा उद्देश्य न सिर्फ खबर बताना बल्कि आप सभी को जागरूक करना भी है। जय भारत, जय संविधान।